Today I am going to tell you about the fever, बुखार। यह एक बड़ी कॉमन सी बीमारी है जो कि हमारे कंट्री में और दूसरे कंट्रीज में भी बड़ी कॉमनली फैली हुई है। It is spread all over the world. ये बीमारी वायरस, बैक्टीरिया, फंगल इन्फेक्शन और सम अदर इन्फेक्शन की वजह से होती है। इसके फैलने के कई कारण हैं, जैसे कि इनमें से कितनी ही वायरस डिजीजेज, पैरासाइटल डिजीजेज और अदर डिजीजेज के होने से फीवर होता है और वो मॉस्क्यूटो वगैरह काटने से ही फैलती हैं। कुछ कंटेक्ट से भी फैलती हैं, वायरल हैं, बैक्टीरियल हैं, फंगल हैं, पैरासाइटल हैं। तो कारण कुछ भी हो सकता है फैलने का भी और कॉज भी। जो आजकल जनरली वायरस हैं उसमें corona virus, Zika virus, influenza virus और डेंगू का वायरस, डेंगू वायरस और भी काफ़ी तरह के वायरस हैं, बैक्टीरिया हैं जो कि फीवर को ह्यूमन बीइंग में फैलाते हैं, करते हैं। अब ये जो फीवर है, जनरली जो viral fever है, जो कि आजकल भी काफ़ी फैला हुआ है इंडिया में, ये जनरली thirty eight, thirty eight degree centigrade या हंड्रेड टू डिग्री फ़ारेनहाइट के लगभग रहता है। ज़्यादा भी हो सकता है किसी किसी डिजीज में।
लेकिन इसके सिम्टम्स जो हैं, एक तो आपको सराउंडिंग से आइडिया हो जाएगा कि एक केस एक जगह हुआ तो उससे पूरा घर पड़ जाता है, पूरे घर में फैल जाती है, मोहल्ले में हो जाती है, शहर में हो जाती है। इसका मतलब ये एक दूसरे से फैल रही है। मॉस्किटो काटने से फैले, चाहे सांस लेने से फैले, चाहे ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से फैले, खांसने वगैरह से, और भीड़ में और ज़्यादा जल्दी फैल जाती है। इसके सिम्टम यदि आप देखिए, फीवर हो जाता है, बॉडी में एक हो जाता है, कभी-कभी खांसी होने लगती है, कभी-कभी छोटे-मोटे सिम्टम और साइन जो हैं आंत वगैरह, इंटेस्टीन वगैरह के होने लगते हैं। जो लोग कमज़ोर हैं, जिनकी इम्यूनिटी कम है, जैसे डायबिटीज़ के केस हुए या कोरोना के पहले से इन्फेक्टेड केस जो अब ठीक हो गए हैं वो हुए, या इसी तरह से और किसी भी वैरायटी की कमजोरी हुई, या फिर इंडिविजुअल एकदम से एक नॉर्मल टेम्परेचर से ठंडे टेम्परेचर पर आ गया, या फिर सोते सोते उसने अपना एसी वगैरह कम टे, कम टेम्परेचर पे ले आए। ये सभी कारण हैं जिसकी वजह से बॉडी इन्फेक्शन जल्दी से पकड़ लेती है और अपनी जगह बना लेती है, साइन सिम्टम ये सब पैदा कर देती है। और बाकी काम जो रह बचा है वो हम कंटेक्ट से फैला लेते हैं, और जो मॉस्क्यूटो वाले हैं वो उनको प्रिवेंट ना करके वो और चार चांद लगा देते हैं। अब इसमें हमें करना क्या है ये आपको समझना है। देखो, फीवर है, इसमें आपको ज़्यादा दवाई की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पैरासीटामोल 500 मिलीग्राम से लेके 650 मिलीग्राम तक three times four times in a day दे दीजिए मरीज को, और कुछ ना कुछ खिला के रखिए। खाली पेट मत दो, खिचड़ी दलिया इस तरीके के लाइट खाने भी खाते रहो। फ्लूइड लेवल भी रखो बनाकर, डिफरेंट टाइप के पेय पदार्थ अपने घरेलू पिलाते रहो। जैसे सूप ले सकते हैं, गर्म पानी ले सकते हैं, और कई वैरायटी के पेय पदार्थ हम घर पर ही बनाकर मरीज को दे सकते हैं। जो दूध लेने वाले हैं दूध भी ले सकते हैं, खिचड़ी दलिया खा सकते हैं। ऐसा नहीं है नहीं दें, जब भी टेम्परेचर नॉर्मल हो ये सब देते रहो। फ्लूइड लेवल की डेफिशिएंसी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। कुछ इलेक्ट्रॉल भी देते रहें। इलेक्ट्रॉल आते हैं, पानी में घोलो, एक लीटर में एक पैकेट और पिलाते रहो। और कम से कम तीन चार लीटर तो पिलाओ पानी एक दिन में। टैबलेट मैंने बताया, एंटीबायोटिक खामोखा नहीं देनी है। ये तो हमारा घरेलू ट्रीटमेंट हो गया। अपनी इम्यूनिटी को बचा के रखो और अपने को संभाल कर रखो। कंटेक्ट में मत जाओ ज़्यादा, ज़्यादा एग्जर्शन मत करो। ये तो हमारा घरेलू ट्रीटमेंट हो गया। अब स्पेसिफिक ट्रीटमेंट के लिए जल्दी से जल्दी इंडिविजुअल के इन्वेस्टिगेशन कराओ। इसमें जो रेपिड टेस्ट है ब्लड का, एक रेपिड टेस्ट होता है और एक R T P C R test होता है। ये तो early one two three days में ही आ जाता है और जो बाद में वीक और टू वीक में आते हैं वो आई जी एम और आई जी जी हैं ब्लड के टेस्ट। उसके बाद में यदि रिक्वायरमेंट होती है तो सी टी, अल्ट्रासाउंड या और कोई स्पेसिफिक टेस्ट वो सब कर लेते हैं। तो टेस्ट, सिम्टम, साइन, इनके बेस पर diagnosis तय हो जाती है। उस बीमारी का ये पता चल जाता है कि बीमारी कितनी सीरियसली इंडिविजुअल को डैमेज करेगी। अब उसी के अनुसार जितना जल्दी आपने टेस्ट कराए उसी के अनुसार जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल पकड़ लीजिए और अपना इलाज कराओ। इलाज में यही है, कोई एक नया इलाज नहीं है। पीसीएम देंगे आपको, फ्लूइड लेवल को मेंटेन रखेंगे और जो सेकेंडरी कॉम्प्लिकेशन इसके होते हैं उनको प्रिवेंट रखेंगे। अब आप कहेंगे जी सेकेंडरी कॉम्प्लिकेशन क्या? भाई सेकेंडरी कॉम्प्लिकेशन में यदि मान लो किसी को डेंगू फीवर है तो उसको प्लेटलेट की डेफिशिएंसी हो जाती है, ब्लड की कंसंट्रेशन बढ़ जाती है, इसलिए प्लेटलेट भी उनको चढ़ाई जाती हैं और फ्लूइड लेवल भी दिया जाता है और इलेक्ट्रोलाइट्स भी दिए जाते हैं जिनकी इसमें डेफिशिएंसी हो जाती है। अदरवाइज इसी से आदमी मर जाता है इनकी डेफिशिएंसी की वजह से। आपको लगेगा यार ये तो फीवर जरा सा था और मेरा आदमी यूं ही जरा सी देर में मर गया।
वो ऐसे ही होता है, कई केस आपने देखे होंगे, डायबिटिक होते हैं, दवाई नहीं लेते प्रॉपरली, कोई और हार्ट की प्रॉब्लम साथ में हो जाती है, फिर उसका भी ध्यान नहीं देते, और यूं ही अपने हाथी की तरह झूमते हैं और एक दिन जल्दी भगवान को प्यारे हो जाते हैं। ये सब क्यों होता है? ये हमारी नेग्लिजेंसी की वजह से। हम अपने पे ध्यान ही नहीं रखते। भाई बॉडी आपकी है, बॉडी बड़ी कीमती है, और आप यदि सर्विस में हो आपको सारे बेनिफिट अवेलेबल हैं, और फिर भी आप ना तो उनका फ़ायदा कुछ उठाते, और यदि वो भी नहीं है तो इतना बड़ा ट्रीटमेंट नहीं होता है। ये बड़ा छोटा सा इलाज है, पर हम हिंदुस्तानी हैं, हम इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते और ना हम देंगे, चाहे कितने ही लोग साफ हो जाएं। क्यों? दो मिनट में हम कह देते हैं अभी तो तीन दिन पहले ठीक घूम रहा था, बात कर रहा था, यार पता नहीं आज क्या हो गया, अरे वो चलता फिरता ही मर गया। खुदा को यही मंजूर था, उसने अच्छे कर्म करे होंगे। तो मेरे भाई थोड़ा विचार करो, बहुत एजुकेशन बढ़ चुका है और जिनको मालूम नहीं है उनको समझाओ, अननेसेसरली अपनी जान ना गंवाओ। मेरा यही कहना है, इस पर ध्यान दो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। धन्यवाद।